दीदी, क्या ये उबटन बॉयज़ भी यूज़ कर सकते हैं? नहीं बेटा, आपको वेट करना पड़ेगा, पहले आपकी शादी तय होगी, फिर हल्दी सेरेमनी होगी, तब आपको उबटन लगाया जाएगा। Do you believe this? ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैं यहाँ जितनी भी रेमेडीज आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ वो सभी के लिए एप्लीकेबल हैं, भले ही वो बॉयज़ हैं, गर्ल्स हैं, लेडीज़ हैं, जेंट्स हैं, कोई भी हैं। जी हाँ पापा जी, आप बिल्कुल क्वालिफाई करते हैं, दादू आप भी क्वालिफाई करते हैं, everybody out there, all the notorious teenage boys, आप भी क्वालिफाई करते हैं। भाई पिंपल्स तो आपको भी होते हैं, डार्क सर्कल्स आपको भी होते हैं, फाइन लाइंस आपके चेहरे पर भी दिखती हैं, तो ये चीज़ों का लुत्फ आप क्यों ना उठाएं। आज जो उबटन मैं आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए आई हूँ, ये इतना पावरफुल है कि इसको अप्लाई करने के बाद 90% जनता तो डेफिनेटली बोलेगी भाई अभी तक क्या लगा रहे थे अपने चेहरे पे हम। आज इसका इस्तेमाल करने के बाद मैंने अपने चेहरे पर मॉइस्चराइजर तक नहीं लगाया है। विश्वास नहीं आएगा, मुझे मालूम है, ट्राई करके देखिए और खुद जज कीजिए कि क्या चीज़ है ये। You are going to be amazed. जल्दी से शुरुआत करते हैं कि इसको कैसे प्रिपेयर करना है और कैसे इस्तेमाल करना है। Let's check out. क्या आप मुझे पहली बार देख रहे हैं? एक प्रॉफिटेबल सजेशन दूं, नीचे जो लाल रंग का बटन देख रहे हैं जिस पर सब्सक्राइब लिखा है उसे क्लिक कर दीजिए, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक कर दीजिए और फिर मैजिक ही मैजिक। कौन सा मैजिक? मैं लेकर आती हूँ हफ्ते में 3 दिन बेहतरीन DIY remedies related to your hair care, skin care and health care, जिन्हें यूज करके मेरा परिवार बहुत खुश है। मेरा परिवार, जी हाँ, preity prerna की फैमिली, जहां पर 15 लाख से भी ज़्यादा लोग हैं जो कि इन रेमेडीज़ को यूज़ करते हैं और फिर अपने बेहतरीन रिजल्ट्स आकर हर वीडियो के नीचे लिखते हैं। आप जाकर उन्हें डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। क्यों preity prerna खुश है ना? जल्दी से नीचे लिखकर इन फर्स्ट टाइम विजिटर्स को हेल्प कीजिए कि उन्हें preity prerna चैनल को क्यों सब्सक्राइब करना चाहिए और उन्हें क्या-क्या बेनिफिट्स यहाँ पर मिल सकते हैं। preity prerna के परिवार के हर एक सदस्य का उनके अपने ही चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं, खुश हैं, अपना ख्याल रख रहे हैं और बहुत पॉजिटिव हैं। तो आज के वीडियो में जो मैजिक मैं आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए आई हूँ उसका नाम है do it yourself ubtan, यानी कि आपके घर पर मौजूद सिंपल चीजों से एक ऐसा लेप तैयार किया जाएगा जो कि आपके आज तक के किए हुए मोस्ट एक्सपेंसिव फेशियल को भी फेल कर देगा। जी हाँ, एक लेप का कंपैरिजन एक फेशियल से किया जा रहा है, तो आप समझ सकते हैं कि ये कितना पावरफुल है। आयुर्वेद में जितनी भी स्किन क्राफ्टेड रेमेडीज बनाई जाती हैं उन्हें उबटन कहा जाता है, क्योंकि ये आपके स्किन के लिए एक नरिशमेंट का काम करता है, एक क्लेंजर का काम करता है, आपके जितने भी इश्यूज होते हैं उनको रेक्टिफाई करता है और आपकी स्किन के लिए वो रेडियंस प्रोवाइड करता है जो आप हमेशा से चाहते हैं, जिसके लिए आप सारी की सारी एक्टिविटीज करते हैं। अगर हम लिटरली बात करें कि उबटन में क्या-क्या होता है तो इसमें दालें होती हैं, पेड़ों की छालें होती हैं, सीरियल्स होते हैं, हर्ब्स होते हैं, मिनरल्स होते हैं, एसेंशियल ऑयल्स होते हैं, स्पाइसेस होते हैं, सीरियल्स होते हैं, इन सभी चीज़ों को अलग-अलग मात्रा में क्राफ्ट किया जाता है आपकी स्किन टाइप को सूट करने के लिए। अगर आपके चेहरे पर किसी भी प्रकार की कोई परेशानी है, कोई इशू है, तो इसको उस तरीके से मॉडिफाई किया जा सकता है। उबटन, जो कि एक टाइम टेस्टेड स्किन प्रिस्क्रिप्शन है, इसके प्रिपरेशन से पहले ये जान लेते हैं कि इसके फायदे क्या हैं, क्यों इसमें इतना एनर्जी और टाइम इन्वेस्ट किया जाए। सबसे पहला रीजन हो सकता है कि ये हर प्रकार की स्किन टाइप के लिए क्राफ्ट किया जा सकता है, यानी कि अगर आपकी स्किन ऑयली है, ड्राई है, कॉम्बिनेशन है, सेंसिटिव है, सुपर सेंसिटिव है, ये सभी स्किन टाइप के लिए इंग्रेडिएंट्स को ऊपर नीचे करके आपकी स्किन को सूट करने योग्य बनाया जा सकता है और बेस्ट ऑफ रिजल्ट्स आपको दिए जा सकते हैं। नंबर टू, नो एक्सपर्टीज, आपको कोई आयुर्वेदिक डॉक्टर होने की आवश्यकता नहीं है। Simple mix and match of ingredients होता है और नॉर्मल एप्लीकेशन होता है और रिजल्ट्स यहाँ मैं आपको सामने दिखाऊंगी कि क्या गजब के आपको मिलेंगे। नंबर थ्री, अगर आपके चेहरे पर किसी भी प्रकार के फेशियल हेयर हैं और आपने उन्हें रिमूव नहीं किया है किसी भी गलत तरीके से, तो बिलीव मी रेगुलर उबटन का इस्तेमाल उन फेशियल हेयर को मिनिमाइज भी करेगा और रेगुलेट भी करेगा कि वो दोबारा ना आए। Ubtan is the safest way कि आप उसको परमानेंटली हटा भी सकते हैं। You have to be regular, right? Another reason, आपके चेहरे पर किसी भी प्रकार का एजिंग का साइन डल रहता है, डिस्कलरेशन है, फाइन लाइंस हैं या रिंकल्स आ गए हैं, उनको ये कम भी करता है और फिर कंट्रोल भी करता है। Again you have to be regular, तो ये इसको भी रेगुलेट करता है। ऑल्सो ये बहुत ही इजीली डुएबल है, यानी कि आपके पॉकेट को हिट नहीं करता। ये बहुत ही you know consumer friendly होता है और घर पर मौजूद चीज़ों से आप प्रिपेयर कर सकते हैं। आपको कुछ स्पेसिफिकली इसके लिए नहीं परचेज करना होगा कि उबटन बनाना है तो ये लेना पड़ेगा। घर की चीज़ें हैं, mix and match and apply, and you are going to be amazed, surprised, baffled और भी जितने भी वर्ड्स हैं। अब मैं आपको दिखा रही हूँ इसको प्रिपेयर कैसे करना है और उसके बाद एप्लीकेशन कैसे करना है। सो स्टे स्टिल और पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा। इस उबटन के प्रिपरेशन के लिए सबसे पहला इंग्रेडिएंट जो यहाँ पर आपको चाहिए वो है तीन बड़े चम्मच चने की दाल। जी हाँ, जिससे बेसन अचीव किया जाता है। बेसन के ऊपर मैं एक डिवोटेड वीडियो आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। ऊपर जो आई बटन है उसे क्लिक करके आप मेरा बेसन वाला वीडियो चेकआउट कर सकते हैं और देख सकते हैं कि मात्र सात दिनों में लोगों ने अपना स्किन ट्रांसफॉर्म कर लिया है, कंप्लीटली चेंज कर लिया है। बेसन से बढ़कर कोई नरिशमेंट आपकी स्किन के लिए, कोई क्लेंजर आपकी स्किन के लिए है ही नहीं। आपकी स्किन पर डर्ट कितना भी you know deep layer तक चला गया हो, बेसन उसे बिल्कुल क्लीन कर सकता है। सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट जो यहाँ पर इस्तेमाल होने वाला है वो है विटामिन ए और विटामिन सी का भंडार, दैट इज ग्रीन ग्राम दाल। ये आपकी स्किन को इतना रेजुविनेट कर देता है, इतना रिफ्रेशेंट कर देता है कि आप बोलेंगे कि भाई वाह, साबुन की जरूरत क्या है, ये इतना बढ़िया क्लेंजर है आपकी स्किन के लिए। तो सेकेंड इंग्रेडिएंट यहाँ पर होगा again three tablespoon of green gram dal. Third powerful ingredient आपके चेहरे से साइंस ऑफ एजिंग को हटाने के लिए और आपके चेहरे को एक बेबी पिंक कलर का ग्लो देने के लिए कमाल का इंग्रेडिएंट है और वो है मसूर की दाल। जी हाँ, वही बेबी पिंक कलर की दाल जिसका अगर आप रेगुलर इस्तेमाल करते हैं तो आपके चेहरे पर भी बेबी पिंक कलर आ जाता है। मसूर की दाल में बहुत ही अमेजिंग एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं।
जो कि आपके चेहरे पर किसी भी प्रकार के फ्री रेडिकल डैमेज को नहीं होने देता। चौथा पावरफुल इंग्रेडिएंट जो यहाँ पर इस्तेमाल होने वाला है वो है ओट्स। देखिए, ओट्स आप सभी जानते हैं कि ऑयल एब्जॉर्बिंग में कमाल का होता है। आपकी स्किन कितनी भी सुपर सेंसिटिव क्यों ना हो, आप ओट्स का इस्तेमाल आंख बंद करके कर सकते हैं क्योंकि इसमें कोई रिएक्टिविटी नहीं होती, किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं होती। ये आपके स्किन से एक्सेस ऑयल को यूं हटा देता है और ना ही ड्राई करता है, है ना मैजिकल। तो ओट्स आप यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। फिफ्थ इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट जिसका आपको यहाँ पर इस्तेमाल करना है वो है तीन बड़े चम्मच फेनल सीड्स, जिसको हम सौंफ के नाम से जानते हैं। देखिए, सौंफ दो प्रकार से आती है, एक बारीक सौंफ होती है जो काफ़ी मीठी होती है, उसको आप खाने के लिए इस्तेमाल कीजिए। दूसरी होती है मोटी वाली सौंफ, लेकिन उसमें फ्लेवर होता है। इस मोटी सौंफ का यहाँ पर आपको इस्तेमाल करना है तीन बड़े चम्मच। सौंफ के अंदर इतनी पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज होती हैं जो कि आपके चेहरे पर किसी भी प्रकार के फाइन लाइंस और रिंकल्स को क्योर कर सकता है। जी हाँ, बहुत सारे टोनर्स, बहुत सारे सीरम्स अवेलेबल हैं जो कि सौंफ से बने होते हैं एंड स्पेशली वो क्योर करते हैं आपकी फाइन लाइंस एंड रिंकल्स। तो आप समझ सकते हैं कि सौंफ का इस्तेमाल यहाँ पर उबटन में क्यों किया जा रहा है, ताकि आपके चेहरे पर कोई भी फाइन लाइन ना आए, आपकी स्किन डिहाइड्रेट ना हो और आपकी स्किन में वो सपलनेस हमेशा मेंटेन रहे। इन सभी चीज़ों को एकत्रित करके अब हम इसे उबटन में तब्दील करने की तैयारी शुरू करते हैं। आपको एक पैन लेना है, इसे आपको अच्छे से हीट करना है। जब आपका पैन अच्छे से हीट हो जाए, इसके बाद आप ये सभी इंग्रेडिएंट इसमें लेना शुरू करेंगे। आप सब इन सभी चीज़ों को आपको अच्छे से ड्राई रोस्ट करना है। ये हम क्यों कर रहे हैं? ताकि इन सभी सीड्स में इफ एट ऑल थोड़ा सा भी मॉइस्चर है तो वो हट जाए और हमारे पास बिल्कुल ड्राइड सीड्स रह जाएं। ऐसा हम क्यों कर रहे हैं? क्योंकि जब हम इसको ग्राइंड करेंगे तो उसमें अगर मॉइस्चर रह जाएगा तो ये खराब हो जाएगा। हम चाहते हैं कि हमारा उबटन लंबा चले और हम कई दिनों तक इसका इस्तेमाल करें, इसीलिए आपको बिल्कुल भी मॉइस्चर इसमें नहीं रहने देना है। कितनी देर के लिए टॉस करना होगा? मैंने इसको अप्रॉक्सीमेटली फाइव टू सेवन मिनट्स टॉस किया। इसके बाद दालों में हल्की हल्की चटचट आवाज़ आने लग गई थी। दैट वाज द इंडिकेशन कि जो मॉइस्चर कंटेंट है वो कंप्लीटली जा चुका है। आप एक मिनट के लिए और रख सकते हैं विद द साउंड ऑन, और उसके बाद आप अपना फ्लेम बंद कर दीजिए। ये जो मिक्स बनकर रेडी हुआ ना, I really can not tell you. Please चाहे उबटन ना बनाए आप, आप इसको मिक्स करके एक बार ज़रा थोड़ा सा you know हीट कीजिएगा, थोड़ा पापा भैया को कंफ्यूज करिए कि आज घर में क्या बन रहा है, क्योंकि इतनी प्यारी खुशबू उसकी आई थी ना, इतनी प्यारी खुशबू, I can not tell you, it was so flavoursome कि बस मज़ा ही आ गया। प्रिपरेशन भी मैंने बहुत इंजॉय किया और एप्लीकेशन तो गजब का था ही ऑब्वियसली। इसको अच्छे से टॉस करने के बाद आप इसको ठंडा होने, जब ये सीड्स ठंडे हो जाएं यानी कि रूम टेम्परेचर पर आ जाएं, आप इन सभी सीड्स को एक जार में ले लीजिए और अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए। अगर आपकी मोटर पावरफुल नहीं है तो आप थोड़े-थोड़े सीड्स करके, अ, ग्राइंड कीजिए, सब एक साथ मत कीजिए। जब आप इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे तो सारे के सारे सीड्स पाउडर में तब्दील हो जाएंगे, लेकिन सभी के सभी सीड्स बराबर नहीं पिसेंगे, यानी कि सभी पाउडर नहीं हो जाएंगे या सभी एकदम you know सॉलिड नहीं रहेंगे, तो थोड़ा सा पेशेंट रहिएगा। जब आप इसको अच्छे से पीस लेंगे तो कुछ ऐसा पाउडर आपको मिलेगा जो कि काफ़ी खुरदुरा होगा, क्योंकि कई दाल के पीसेस अच्छे से नहीं पीसेंगे तो आपको काफ़ी you know stiff लगेगा कि अरे ये तो शायद लग सकते हैं, बिल्कुल लग सकते हैं। इसीलिए आप क्या करेंगे, आप इसको छानेंगे। जी हाँ, अगर आपके पास आटे की छन्नी है तो बहुत ही बढ़िया, जल्दी आपका काम हो जाएगा। मेरे पास आटे की छन्नी नहीं थी, इसीलिए मैंने टी लीफ स्ट्रेनर से इसको छाना। फ़ायदा ये हुआ कि जो उबटन मेरे पास आया वो बिल्कुल आटे की तरह महीन था, बिल्कुल सॉफ्ट पाउडर, इतना प्यारा और खूबसूरत उबटन, लिटरली गुलाल लग रहा था, बहुत ही प्यारा पिसा था। और उसके बाद जितना भी एक्स्ट्रा बचा उसको मैंने एक अलग कंटेनर में ले लिया ताकि मैं इसको दोबारा पीस सकूं। जी हाँ, मैंने दोबारा से पीस लिया और दोबारा पीसने के बाद मैंने कुछ छाना और कुछ पोर्शन अलग से ले लिया ताकि मैं उसको एज अ स्क्रब यूज़ कर सकूं। ऑल्सो जब आप इसको एज अ स्क्रब यूज़ करेंगे तो दाल के पीस काफ़ी you know pointy भी हो सकते हैं, इसीलिए इसको स्क्रब की तरह यूज़ करने से पहले आप थोड़ा सा भिगा लें। भिगाएंगे तो दाल सॉफ्ट हो जाएगी और फिर आप आराम से बहुत अच्छे से अपनी स्किन को एक्सफोलिएट कर सकते हैं। ये क्वांटिटी मेरे पास अचीव हुई है। अब इसमें आपको लेना है दो बड़े चम्मच सैंडलवुड पाउडर। जी हाँ, सैंडलवुड पाउडर आपकी स्किन को वो ग्लो दे सकता है, वो शांति दे सकता है। अगर आपकी जो तासीर होती है वो इतनी ठंडी होती है कि इसके एप्लीकेशन से ही आपकी स्किन को एकदम you know healing वाला जो एनर्जी है वो मिल जाती है। और इसमें आपको लेना है दो बड़े चम्मच कस्तूरी हल्दी, यानी कि वाइल्ड टर्मरिक। अगर आप घर वाली हल्दी यूज़ कर रहे हैं तो सिर्फ आधा चम्मच ही इस्तेमाल कीजिए, लेकिन कस्तूरी हल्दी is magic for your skin, मतलब उससे बढ़िया पोषण। आपको पता है हल्दी में 300 से भी ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। जी हाँ, अलग अलग प्रकार के एंटीऑक्सीडेंट्स की मतलब हल्दी अपने आप में सर्वगुण संपन्न है स्किन को गजब का रखने के लिए, इसलिए हल्दी सेरेमनी कहलाती है, बेसन सेरेमनी नहीं। तो हल्दी इज़ दैट पावरफुल थिंग जो यहाँ पर इस्तेमाल की जा रही है। नाउ जब आप इसमें हल्दी और कस मतलब हल्दी और सैंडलवुड पाउडर डाल देंगे, उसके बाद आप इसको अच्छे से स्टर करेंगे ताकि सारा का सारा एक सार हो जाए। एंड योर अमेजिंग गजब के रिजल्ट्स देने वाला मैजिकल उबटन बनकर रेडी हो चुका है। इसको आप एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करेंगे, नहीं अदरवाइज आप नहीं कर सकते क्योंकि खराब होने के चांसेस हो जाते हैं। तो आप ये सारी ऑर्गेनिक चीज़ें हैं, दालें हैं भैया, तो खराब हो जाएगा अदरवाइज। तो आपको या तो एयर टाइट कंटेनर या फ्रिज में स्टोर कीजिए, आपकी मर्जी है। नाउ उबटन को तो आपने एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर दिया। अब जब भी आपको एप्लीकेशन करना हो, आप एक पात्र में एक चम्मच उबटन लेंगे, अब इसको, अब उबटन बनाना पाउडर तो लगेगा नहीं, इसके लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं दही, आप यूज़ कर सकते हैं दूध, आप यूज़ कर सकते हैं पानी या गुलाब जल, डिपेंडिंग अपॉन आपकी स्किन अभी कैसी हो रखी है। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप दही का इस्तेमाल कीजिए, अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप कोकोनट ऑयल या फिर आप दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं, इधर वे is fine. अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है तो आप पानी या गुलाब जल का इस्तेमाल कीजिए। अगर आपकी कॉम्बिनेशन स्किन है तो डिपेंडिंग अपॉन कॉम्बिनेशन कैसा हो रखा है, आप इनमें से किसी का भी ब्लेंड बना सकते हैं। मेरी स्किन फिलहाल थोड़ी सी कॉम्बिनेशन चल रही है, dry and you know normal के बीच में, तो मैंने यहाँ पे दही और थोड़े से दूध का इस्तेमाल किया है। इसको अच्छे से मिक्स करके और रहने दिया है क्योंकि इसमें दालें हैं। थोड़ी देर आपको भिगाना पड़ेगा ताकि ये उबटन का रूप ले और अच्छे से सारी दालें जो हैं वो एकदम सॉफ्ट हो जाएंगी जब आप इसको पाँच मिनट के लिए छोड़ेंगे। और उसके बाद आप इसका एप्लीकेशन अपने चेहरे पर करेंगे। कोई ब्रश व्रश नहीं है, कोई अंग्रेजी मास्क नहीं है, ये उबटन है। बहुत ही बहुत ही प्यारे पोषण है इसमें। आपके हाथों का टच आपकी स्किन को चाहिए। आजकल फेस वॉशेज आ गए हैं, ऐसे पकड़ पकड़ के फेस वॉश कर रहे हैं। Once in a while is fine, but हमेशा नहीं। आपकी स्किन समझती है आपके टच को और वो चाहती है आपके टच को। तो please do not disregard your skin और अपनी स्किन को अपने हाथों से वो सारा पोषण दीजिए। तो इसको आप लेंगे और एक थिक लेयर अपने चेहरे पर मसाज करते हुए लगाएंगे। नाउ इसकी पतली लेयर से कुछ नहीं होगा, थिक लेयर लगाइए ताकि वो पूरा पोर्शन you know ज़्यादा टाइम के लिए स्किन को मिले। अगर आपको फाइन लाइंस हैं, आंखों के नीचे प्रॉपरली लगाइए, बस सूखने नहीं देना आंखों के नीचे, ये ध्यान रखिएगा। बाकी आंखों के नीचे प्रॉपरली लगाइए, आईब्राउज पे लगाइए, ऊपर लगाइए प्रॉपरली, गर्दन पर प्रॉपरली लगाइए। मैंने एक चम्मच लिया था और मेरे पास इतना अमाउंट बना कि पूरे चेहरे पर मैंने बहुत थिक कोट लगाया। अगर आपको एक्टिव एक्ने फिलहाल है उसके ऊपर भी आप इसको लगा सकते हैं, it is that potent, दवाई है उसके लिए इनफैक्ट, तो आप वहां पर भी लगा सकते हैं। और मैंने अपने पूरे हाथों में भी लगाया। बहुत सारी गर्ल्स को यहाँ पर इनग्रोन हेयर का इशू होता है, होता है ना, वैक्सीन कराने के बाद हम ऐसे टेबल पर रख के काम करते हैं, मुझे भी है, तो आप यहाँ पर भी जेंटली मसाज कर सकते हैं। एल्बोज डार्क हो जाती हैं, आप यहाँ पर भी कर सकते हैं। यहाँ पर एल्बो डार्क होती है because dry skin हो जाती है और इससे बढ़िया मॉइस्चर तो कोई है ही नहीं। आप यहाँ पर भी इसको अच्छे से मसाज कीजिए, पूरे हाथों में लगाकर, चेहरे पर, गर्दन पर लगाकर रहने दीजिए फॉर अप्रॉक्सीमेटली टेन मिनट्स। दस मिनट के बाद ये कम्प्लीटली सूख जाएगा। कुछ पोर्शन जहां पर मैंने ज़्यादा ओवरलैप किया था वहां ऑब्वियसली टाइम लगेगा, लेकिन आंखों के नीचे आपको सूखने नहीं देना है। इसके बाद आप आराम से दस मिनट के बाद दोबारा से मैंने हाथ वाथ अच्छे से वॉश करके टेन मिनट्स मोर यानी कि बीस मिनट के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ।
और ये मेरे चेहरे पर काफ़ी अच्छे से you know सूख गया था। And then I washed off my face after twenty minutes. तो आप देख सकते हैं मैंने बहुत ही जेंटल हैंड्स के साथ हाथों को गीले किया और उसके बाद मैं इसको उतारने लगी। बहुत प्रेम से उतर जाएगा, सिंपल सॉफ्ट दालें हैं, आराम से उतरेंगी, कोई परेशानी नहीं है। जब आप इसको उतार रहे होंगे ना, आपको समझ में आ जाएगा कि आपकी स्किन इतनी supple हो चुकी है, इतनी सॉफ्ट हो चुकी है कि आप बोलेंगे भैया आज तो मॉइस्चराइजर लगाना ही नहीं है। मेरी स्किन पे तो इनफैक्ट ऑयल आने लग गया अब हल्का हल्का। दैट मीन्स पोर्स इतने क्लीन हो गए ना कि अब ऑयल, फेशियल के बाद ऑयल आता है ना फेस पे, मैंने क्या कहा, फेशियल से भी स्ट्रॉन्ग है ये। So it is that potent. आपकी स्किन बहुत आसानी से आप उसको you know पूरा अच्छे से क्लीन करके और उसके बाद आराम से बैठ के पैड ड्राई कीजिए अपने चेहरे को अच्छे से। किसी प्रकार का कोई डिपॉजिशन का मतलब ही नहीं है चेहरे पे, क्योंकि इतना नीट कर देगा आपके चेहरे को। तो आप इसको अच्छे से वॉश करके enjoy your clean skin. Answering few questions around the remedy. क्या बॉयज इसे यूज कर सकते हैं? जी बिल्कुल कर सकते हैं। क्या टीन्स यूज कर सकते हैं? हाँ कर सकते हैं। क्या बच्चों पर अप्लाई कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। क्या कोई साइड इफेक्ट है? बिल्कुल साइड इफेक्ट्स नहीं है। क्या रोज यूज कर सकते हैं? अगर स्किन पे बहुत ज़्यादा परेशानी है तो इनिशियली कर सकते हैं, लेकिन फिर रुक जाइए। हमारे पास वो वाली दाल नहीं है, हम वो वाली डाल लें। देखिए सबसे पहले सारी चीज़ों को एकत्रित कीजिए, फिर रेमेडी की शुरुआत कीजिए। कोई जल्दी नहीं है, आराम से रिलैक्स्ड वे में। मैंने इस ब्लेंड का पोटेंसी यहाँ पर डिस्कस किया है। अगर आप चेंज करेंगे तो रिजल्ट्स भी वेरी करेंगे, इसीलिए पहले चीज़ें अच्छे से बटोर लीजिए, फिर स्टार्ट कीजिए। के बाद अगेन ubtan लगाने के बाद क्या मुझे मॉइस्चराइज करने की ज़रूरत है? देखिए मुझे बिल्कुल भी ज़रूरत महसूस नहीं हुई, लेकिन अगर आपकी स्किन मांगती है, अगर आपकी स्किन ड्राई हो जाती है तो do go for a moisturiser, otherwise not required. Sandalwood मुझे सूट नहीं करता, can I skip? You can absolutely skip any of the ingredient. अगर आपको लगता है कि आपको सूट नहीं करता है तो आप स्किप कर सकते हैं। बाकी सभी इंग्रेडिएंट्स एक साथ मिलके उतने ही पोटेंट रहेंगे, just don't worry. So I really hope कि मैं आप लोगों को इंस्पायर कर पाई हूँ कि आप अपनी टाइम और एनर्जी इस ubtan के प्रिपरेशन में डेफिनेटली इन्वेस्ट करें, क्योंकि आप इसके रिजल्ट्स देखकर बहुत खुश हो जाएंगे। And that's what the ध्येय of preity prerna channel is, कि आप लोग बहुत खुश हो जाएं और आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिले। अगर आपको ये प्रस्तुति भी पसंद आई है तो नीचे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में with something magical for your hair, skin and health. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, विजिलेंट रहिए और preity prerna के चैनल से जुड़े रहिए। I love you all, take really good care of yourself.